हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे इडियस सॉफ्टवेयर के अंतर्गत बीन फोल्डर के अंतर्गत इंपोर्ट किए गए सभी मीडिया क्लिप को टाइमलाइन पर इंसर्ट करने के बाद मिक्सिंग करने या वीडियो की एडिटिंग करने के लिए उसका ऑडियो कैसे म्यूट करते हैं या फिर परमानेंट कैसे म्यूट करते हैं, और सिंपल म्यूट किए हो या परमानेंट म्यूट किए हो तो उसे वापस कैसे लाते हैं या म्यूट करने का सही तरीका क्या है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने यहाँ पर अपने मीडिया फाइल्स को इंपोर्ट करके रखा है बीन के अंतर्गत। यदि आपको बीन के अंतर्गत अपने मीडिया फाइल को इंपोर्ट करना नहीं आता है तो इसके पीछे वाले वीडियो में हमने बताया है कि कैसे अपने सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं, प्रीसेट कैसे बनाते हैं और मीडिया फाइल को कैसे इंपोर्ट करते हैं। और उसके दूसरे वाले वीडियो में हमने बताया है कि कैसे इस मीडिया फाइल को टाइमलाइन पर इंपोर्ट करते हैं और उसे इंपोर्ट करने का कितना तरीका होता है, वो वीडियो आप एक बार अवश्य देख लीजिए। फिलहाल दोस्तों, हमने इसे इंपोर्ट कर दिया है और इसे टाइमलाइन पर हम सबसे पहले लाकर रख लेते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको कंट्रोल प्लस एक ही प्रेस करना है, लेकिन ध्यान रहे आपका कर्सर बीन के अंतर्गत होना चाहिए या बीन विंडो एक्टिव होना चाहिए। अब कैसे पता लगेगा बीन विंडो एक्टिव है कि नहीं, तो उसके लिए देखिए इस विंडो के चारों तरफ ग्रीन कलर में बॉक्स डिस्प्ले हो रहा है। जैसे किसी भी हम विंडो के अंतर्गत क्लिक करते हैं तो वह विंडो ग्रीन कलर में डिस्प्ले होने लगता है। या दोस्तों अगर जो ऐसा नहीं हो रहा है तो आप क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद आप अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से कंट्रोल ए की को प्रेस करिए। जैसे ऐसा करेंगे तो बीन फोल्डर के अंतर्गत जितने भी आपने फाइल इंपोर्ट करे होंगे वो सारा फाइल्स यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको जिस भी इसमें से किसी फाइल को डीसेलेक्ट करना होगा तो कंट्रोल की को प्रेस करके रखिए और उस फाइल पर क्लिक कर दीजिए। क्योंकि हमें यहाँ पर सीक्वेंस वन को छोड़ना था तो इसलिए हमने यहाँ पर आपको बता दिया। ऐसे ही कोई अनदर फाइल यहाँ पर आपको छोड़नी हो तो कंट्रोल की प्रेस करते हुए उसे क्लिक कर देंगे, वो डीसेलेक्ट हो जाएगा। फाइनली दोस्तों सिलेक्शन बनाने के बाद अब पहले क्लिप को आपको क्लिक करना है, मीन्स लेफ्ट बटन को उस पर क्लिक करना है और होल्ड करके रखना है। अब आपको इसे ड्रैग करके टाइमलाइन के वन वी ए नाम के ट्रैक पर बिल्कुल शुरू में माउस पॉइंटर लाकर छोड़ देना है। जैसे ऐसा करेंगे तो आपका जितना भी वीडियो सेलेक्ट किया हुआ था या मीडिया फाइल सेलेक्ट हुई थी वो सभी देखेंगे कि आपके टाइमलाइन पर वन वी ए यानी कि मास्टर ट्रैक पर आ चुका है। अब दोस्तों यदि इसे हम प्ले करके सुनते हैं तो देखिए क्या सुनाई देता है। देखिए पूरी ओरिजिनल ऑडियो यहाँ पे रिकॉर्ड हुई है, जो कि जनरेटर चल रहा है, कुछ लोग बोल रहे हैं, हो सकता है लोग गाली भी दिए हों, बहुत सारी चीज़ें इसमें रिकॉर्ड हो जाती हैं। या कैमरामैन फ़ोन पे बात कर रहा है या किसी की बात सुन रहा है, ये सारा इसमें अनर्गल नॉइस कर सकते हैं, रिकॉर्ड हो जाता है, जो कि हमें नहीं चाहिए। तो इसे बंद करने का दोस्तों दो तरीका है। सबसे पहला तरीका यह कि यहाँ पर देखिएगा वन वी ए पर यहाँ पर ऑडियो म्यूट का एक बटन बना है। ऑडियो म्यूट बटन को आप जैसे क्लिक करिएगा ये ऑडियो सारा म्यूट हो जाएगा। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए अब ऑडियो आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा। लेकिन दोस्तों अगर जो ऐसा कंडीशन आ जाता है कि ये पहला वाला जो क्लिप है, इस क्लिप में हमको ऑडियो नहीं चाहिए और सेकंड क्लिप में हमको उसकी ओरिजिनल ऑडियो चाहिए, परछावन रखना हो या बहुत से ऐसे जगह होते हैं, खास करके डीजे वाला जो रिकॉर्डिंग वीडियो होता है उसका ओरिजिनल ऑडियो रखना है, तो उस अवस्था में आपको दोबारा इस ऑडियो म्यूट बटन को क्लिक करना होता है। जैसे आप क्लिक करेंगे पुनः सबकी सब ऑडियो यहाँ पर डिस्प्ले होने लगेगी। तो उस अवस्था में दोस्तों थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट होने लगता है कि कैसे फिर अब पुराने वाले का भी ऑडियो आ गया, दूसरे वाले का भी आ गया, तो ये तो कोई मतलब ही नहीं हुआ मिक्सिंग करने का। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, ध्यान रखना है कि कौन से वीडियो का ऑडियो ट्रैक रखना है, कौन सा नहीं रखना है। तो यह भी कई कंडीशन में होता है। सबसे पहला कंडीशन, मान लीजिए हमको किसी एक का नहीं चाहिए ऑडियो, तो आप उसे क्लिक करिए। जैसे आप क्लिक करिएगा वही सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट होने का देखिए दो तरीका होता है पता करने का कि यह क्लिप सेलेक्ट है कि नहीं। पहला देखिए यहाँ पे ब्लू कलर में डिस्प्ले हो रहा है और दूसरा ये बगल वाले से थोड़ा सा हाईलाइट नजर आ रहा है येलो कलर में। अब आपको अपने कंप्यूटर की कीबोर्ड से अल्ट ए की को प्रेस करना है। जैसे अल्ट ए की प्रेस करेंगे तो अब आप देखिए यहाँ पर इस वीडियो क्लिप की ऑडियो गायब हो चुकी है। जैसा कि मैं पहले वाले को प्ले करके आपको दिखा और सुना दोनों देता हूँ। तो चलिए प्ले करने के लिए मैंने स्पेस की को प्रेस किया। आपने अभी देखा भी और सुना भी कि पहले वाले क्लिप में ऑडियो आ रही थी और दूसरे वाले क्लिप में ऑडियो नहीं आ रही है। तो आपको जहां जहां ऑडियो नहीं चाहिए उसे सेलेक्ट करके अल्ट ए की प्रेस करके आसानी से हटा सकते हैं। यदि सबको हटाना है तो किसी भी एक क्लिप को सेलेक्ट रखिए, कंट्रोल ए की प्रेस करिए। जैसे कंट्रोल ए की प्रेस करेंगे तो जिस भी ट्रैक पर रखे हुए क्लिप को आपको क्लिक किए होंगे उस ट्रैक की सारी की सारी क्लिप सेलेक्ट हो जाएगी। दोस्तों इडियस के अंतर्गत काम करते करते सिलेक्शन बनाने का भी शॉर्टकट का आपको तरीका पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे तीन तरीके से काम करता है, shift A, control A, all select. तो ये ध्यान रखना होता है आपको कि एक ट्रैक सेलेक्ट रखना है, सारा सेलेक्ट करना है या सिलेक्शन बनाए हैं उतने अंतर्गत ही सेलेक्ट करना है। तो इसके लिए दोस्तों मैं स्पेशल आपको वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल यहाँ पर अभी बहुत कम क्लिप है तो आप शिफ्ट ए का भी उपयोग कर सकते हैं और कंट्रोल ए का भी उपयोग कर सकते हैं। ऐसा करते ही आप देखेंगे कि सारा का सारा जो भी क्लिप आपने वन वी ए पर लाया था वो सब यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। अब सबकी ऑडियो म्यूट करनी है, परमानेंट गायब करनी है तो अल्ट ए की को प्रेस करेंगे। जैसे अल्ट ए की को प्रेस करेंगे तो सारे वीडियो क्लिप का ऑडियो यहाँ से रिमूव हो जाएगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। साथ ही साथ यह भी देखें कि देखिए यहाँ पर ऑडियो म्यूट का जो बटन है वो ऑन है और मैं आपको प्ले करके दिखा दूं तो देखिए किसी भी वीडियो का ऑडियो आपको सुनाई नहीं देगा।
तो इस प्रकार दोस्तों आप आसानी से सभी के सभी क्लिप, थोड़ा मैं छोटा कर देता हूँ ताकि आपको दिखे कि सभी देखिए वीडियो क्लिप की ऑडियो को यहाँ पर म्यूट कर दी गई है। अब देखिए यहाँ पर डीजे बज रहा है, इसका अगर जो हमको ऑडियो चाहिए इसका, तो आप क्या करेंगे, तो उसके लिए ध्यान दीजिए, बहुत ध्यान से समझिएगा, यहीं पर आपको ट्रिक थोड़ी सी समझनी है। जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर देखिए, या इस वाले क्लिप को रखना है या कोई भी क्लिप, या एक हो, दस हो, बीस हो, आपको जो जो भी रखना हो, तो सबसे पहले कि इस ट्रैक का नाम देख लीजिए क्या है। तो देखिए फोर टाइम जीरो और सिक्स। दोस्तों हो सकता हो कि आपके साथ यह प्रॉब्लम हो कि इस वीडियो क्लिप का नाम आपको नहीं डिस्प्ले हो रहा है, तो इसका मतलब है कि आपके ट्रैक पर वीडियो जूम इन जो है बहुत कम है, जैसा कि देखिए अभी नहीं दिख रहा है। तो आप इसको जूम कीजिए। जूम करने के लिए कंट्रोल बटन दबा के रखिए और माउस से स्क्रॉल व्हील को अपनी तरफ स्क्रॉल कीजिए, मॉनिटर की तरफ नहीं। तो अब आप देखिएगा कि यह जूम हो गया है और इसका नाम यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। अब यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम आती है कि आपके माउस का स्क्रॉल व्हील बटन काम नहीं कर रहा है, या आपको पता ही नहीं है स्क्रॉल व्हील बटन क्या है। तो उसके लिए दोस्तों अभी माउस पॉइंटर को ध्यान से फॉलो करिए। देखिए लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे जूम बार बना हुआ है, आप यहाँ पे देखिए बटन दिख रहा है स्क्रॉल की तरह, इसको क्लिक करिए और इसको आगे पीछे सरका कर देखिए, देखिए जूम जूम आउट हो रहा है, देख रहे हैं। तो इसको जूम करते जाइए। तो अब आप देखिएगा तो यहाँ पर इस वीडियो क्लिप का नाम नजर आ रहा है चार बार जीरो और छः, तो नाम आपको पहचान हो गया। अब फिर से जहाँ पे जूम था वहीं पर जाइए और उसके ऊपर देखिए एक और बटन नजर आ रहा है, टूगल इंसर्ट या ओवरराइट मोड। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपको यह नीले कलर में न डिस्प्ले हो। जब नीले कलर में डिस्प्ले होगा तो इसको एक बार क्लिक कर दीजिएगा। जैसे इस पर क्लिक करिएगा तो यह संतरे कलर में डिस्प्ले होने लगेगा, ऑरेंज कलर में। इसे शॉर्टकट की मदद से ऑन ऑफ करना होगा तो अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से इंसर्ट की को प्रेस करिएगा। इंसर्ट की नहीं मालूम है तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, विंडोज बेसिक नाम का हमने एक प्लेलिस्ट बना के रखा है, वहां से आप आसानी से सीख सकते हैं। तो फिलहाल देखें दोस्तों, हमने इंसर्ट की को प्रेस करा, जैसे इंसर्ट की प्रेस करा देखिए ऑरेंज कलर में हो गया। अब आपको बिन नाम के फोल्डर में जाना है और वहां पर उसी क्लिप को फाइंड करना है, जो कि देखिए इसका नाम है फोर टाइम जीरो सिक्स और बिन में देखिए यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है फोर टाइम जीरो और सिक्स। यदि दोस्तों ऊपर नीचे होगा या कहीं पर भी मौजूद होगा तो आपको फाइंड आउट कर लेना है। ढूंढने के लिए स्पेशल उसी वीडियो को कैसे ढूंढेंगे इसके लिए हम स्पेशल आपको एक वीडियो बना के देंगे। फिलहाल दोस्तों हमारे पास देखिए क्लिप मिल चुका है, तो इसे आपको क्लिक करना है और होल्ड करके रखना है। उसके बाद आपको ड्रैग करते हुए लाना है और ठीक इसी क्लिप के ऊपर आपको दोबारा इसको छोड़ देना है। जैसे आप ऐसा करेंगे तो देखिए आपकी ऑडियो उसमें दोबारा आ चुकी है। अब मैं पीछे जाता हूँ थोड़ा और मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ और सुनाता भी हूँ। देखिए पहले वाले में ऑडियो नहीं आएगी और दूसरे वाले में ऑडियो आएगी, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऑडियो मौजूद है, तो मैं प्ले कर रहा हूँ।
जैसा कि दोस्तों आपने देखा भी और सुना भी, चलिए एक और क्लिप मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फोर टाइम ज़ीरो और एट, तो ये रहा सिक्स, ये होगा सेवन और ये रहा एट। इसे भी आपको क्लिक करना है, होल्ड करके रखना है और ड्रैग करते हुए ठीक इसके ऊपर लाके छोड़ देना है। तो अब आप देखिएगा तो इसका भी ऑडियो आपको सुनाई देगा। तो इस प्रकार दोस्तों आपने सीखा edius के अंतर्गत ऑडियो को म्यूट करना, परमानेंट म्यूट करना और उसे वापस लाना। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही रोज हम tips, trick and video editing की एक नई वीडियो अपलोड करते रहते हैं अपने चैनल पर। वीडियो एडिटिंग से संबंधित आपको कुछ भी सीखना होगा या जानना होगा तो आप हमें इसी वीडियो या प्लेलिस्ट में वीडियो सेक्शन के अंतर्गत किसी भी वीडियो में कमेंट करके हमसे पूछिएगा, हम उस पर स्पेशल आपके लिए वीडियो बनाएंगे। मिलते हैं दोस्तों आपको new video new tips and trick के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।